मस्तर जी एक सवाल पूछे हाँ पूछो हाथी को फ्रीज में कैसे रखेंगे अरे बेवकूफ हाथी फ्रीज में नहीं आ सकता मस्तर जी फ्रीज बहुत बड़ा है ठीक है पहले फ्रीज खोलेंगे और हाथी को अंदर डाल देंगे एक और एक और सवाल पूछो मस्तर जी गदे को फ्रीज में कैसे रखेंगे पहले फ्रीज खोलेंगे और गदे को भी उसमें रख देंगे गलत जवाब पहले हाथी को बाहर करेंगे फिर गदे को फ्रीज में रखेंगे एक और सवाल पूछू मस्टर जी एक और हाँ हाँ क्या बचा है वो भी पूछ लो बंदर के जन दिन की पार्टी में सभी जनवर और चीप जन दुआ है लेकिन एक जनवन नहीं आया वो कौन सा जनवर है सेर नहीं आया होगा क्योंकि वो आता तो सभी को खा जाता फिर गलत जवाब गदा पाटी में नहीं आया क्योंकि गदे को तो हमने फ्रिज में बंद कर दिया था एक और सवाल पूछू मस्टर जी यह वाला लास्ट रहेगा बस एक और खीक है बोल हरामजादे रास्त में एक नदी है जिसमें एक खतरनाक मगरमच रहता है और उस नदी के उपर आने जाने के फूल भी नहीं है आप नदी कैसे पार करोगे मैं नाव लेकर नदी पार करूँगा फिर गलत जवाब तो तुम बताओ कैसे मास्तर जी इतनी जल्दी नाव कहां से मिलेगी तब तक तो आप नदी टैर कर भी पार कर लोगे मगरमच से तिरा बाप बचाएगा मास्तर जी आपकी इतनी फट्टी क्यों है आपको तो पता है सबी जीब जानवर बंदर की पार्टी में गए हुए है तो मगरमच नदी में कैसे आएगा आज तो तु गया बेटे पहले ये बता कल स्कूल क्यों नहीं आए मास्तर जी गल्फरेंड से मिलने गया था किस लिए मैंने पूछा किस लिए लिए सेर बहुत लिए मजा आगया कसम से बहुत मजा आगया ना सबina करता है य swinging जथ जानवर पड़ाय वड़ाय पड्राई करता हूं रुग्जा इसे लो कार्थ बता करमन्या वधी का रास्ते मा फले सकदाचन जल्दी बता इस कार्थ तो बता जल्दी रादी का सायद रास्ते में फल बेचने का काम कर रही है यही है इसकार्थ अरे मूरक जड़ बुद्धी यह इसकार्थ नहीं है चल कोई और सवाल पुछता हूं उसकार्थ बता ठीक है मास्टर जी बहु नीमे व्यतितानी जन्दमानी तब चार जुन जल्दी इसकार्थ बता हाँ मास्टर जी इसका आर्थ मुझे पता है पता है मुझे पता है बता जल्दी इसका आर्थ है मेरी बहु के के बच्चे पैता हो चुके हैं सभी का जन्द चार जुन को हुआ है मास्टर जी मैंने ठीक कहा ना हराम खोर निकल जा मेरी क्लासरूम से बच्चो क्लास में लड़ाई जगड़ा बिल्कुल नहीं करनी चाहिए हाँ मस्टर जी आपने एक दम ठीक कहा बिल्कुल नहीं करनी चाहिए हाँ ये समझदार बच्चा लगता है मुझे हाँ तो बेटा बताओ तो क्लास्रूमें लड़ाई जगड़ा क्यों नहीं करनी चाहिए जी सर क्योंकि पता नहीं एक्जाम में कब किसके पीछे बैठना पड़ जाए बैठ हराम खोर बच्चो बताओ 1869 में क्या हुआ था सर गांदी जी का जन हुआ था बिल्कुल सही बैठो नीचे अब कालू तुम बताओ 1872 में क्या हुआ था सर इस साल गांदी जी तीन साल के हो गए थे मैं बैठो क्या सर तुम बैठो ना तुम मरो कहीं जाकर अच्छा बच्चो बताओ अकबर कौन था सर मैं बताओ सर मैं बताओ मुझे आता है हाँ बताओ सर अकबर गिय था क्या क्या तुम पागल हो गए हो बताओ ऐसा क्यों लगता है तुम्हे सर हम सबने सुना है लैला मजनू, हीर रांचा, सोनी महिवाल, रोमियो जुलियेट इन सब में सब लड़का और लड़की थे लेकिन बस केबर अकबर और बीरबल थे जिसमें दोनों ही लड़का है सर वो कौन सा पंची है जो सबसे तेज उड़ता है सर हाथी नालाएक हाथी उड़ता है बता तिरा बाप क्या करता है सर दाउत के गैंग में सूटर है साबास बेटे मैं तो तिरे साथ मजाग कर रहा था सब लिख लो बच्चो हाथी सबसे तेज दूरता है अच्छा कालू A B C सुनाओ हाँ सर सुनाते हैं A B C और सुनाओ हाँ सर और सब बढ़िया है आप सुनाओ कि अच्छा कालू A B C